दुनिया की इकोनॉमी को सामान देती थी।
ये भारत का बाजार है जिसकी वजह से भारत का इतना सम्मान देश में हो रहा है। इसे प्रधानमंत्री मोदी के निजी छवि से मत जोड़िए आप। गुरु प्रकाश।
मानक जी, आपको और पैनल में उपस्थित सभी वरिष्ठ साथियों को हमारा प्रणाम। मानक जी, जैसा कि हमारे जो साथी लंदन से जुड़े हैं उन्होंने बहुत अच्छी बात कही है कि आज की तारीख में और पिछले नौ वर्षों का यदि हम एक कालांश देखें तो भारत की स्थिति में क्या परिवर्तन आया है, जो हमारी ग्लोबल स्टैंडिंग है उसमें क्या परिवर्तन आया है। हमें लगभग उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर के 2014 तक का वक्त लग गया। हमारी अर्थव्यवस्था, इकॉनमी की साइज क्या थी? लगभग दो ट्रिलियन डॉलर इकॉनमी। पिछले नौ वर्षों में हम 3.6 ट्रिलियन डॉलर इकॉनमी हुए हैं, तो निश्चित रूप से हमारे यहाँ एक वातावरण है और ये पॉजिटिव एटमॉस्फेयर है। दूसरा, आज पूरा विश्व हमारे तरफ एक Global Leadership की दृष्टि से देख रहा है। ऑपरेशन वैक्सीन मैत्री की बात हो, हम लोगों ने डेढ़ सौ से अधिक ऐसे देशों को वैक्सीन सप्लाई किया जहां पे इसकी चुनौती थी। जो ऐसे राष्ट्र हैं जो सदर्न हेमिस्फीयर की बात कर रहे थे जहां अपने चैलेंजेस थे, वैसे डेढ़ सौ से अधिक देश हैं जहां हम लोगों ने कोरोना के समय वैक्सीन सप्लाई किया। आज Global Leadership की बात करें तो कल इंटरनेशनल डे ऑफ योगा होने वाला है। इंटरनेशनल डे ऑफ योगा भारत में होगा, किसके इनिशिएटिव पे होगा ये देश को पता है। तीसरा, इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स, मोटे अनाज का वर्ष 2018 में भारत ने बनाया था, अब पूरे विश्व में मनाया जा रहा है। अभी हमें यह समझने की आवश्यकता है कि ग्लोबल नैरेटिव को सेट कौन कर रहा है, वैश्विक विमर्श को सेट कौन कर रहा है, इसको समझना चाहिए। अभी मैं congress के सम्मानित प्रवक्ता की बातों को सुन रहा था, तथ्यों के आधार पे, तर्कों के आधार पे यदि हम विश्लेषण करेंगे तो पाएंगे कि प्रधानमंत्री अपने इस यात्रा में, अपने इस प्रवास में यूएस congress को दूसरी बार भाषण देने जा रहे हैं। और ऐसा इतिहास में पहली बार हुआ है कि भारत का कोई नेता यूएस congress को दूसरी बार भाषण देगा, और ऐसा विश्व के इतिहास में चौथी बार हो रहा है। He is the only fourth world leader, चौथे विश्व के नेता हैं जो यूएस congress को दूसरी बार भाषण देने जा रहे हैं। इसको स्वीकार करने की आवश्यकता है और इस यात्रा की अहमियत को इस बात से समझा जा सकता है। मानक जी, आपने पिछले पंद्रह दिनों का भी डेवलपमेंट देखा होगा। पिछले पंद्रह दिनों में हमने देखा कि america के डिफेंस मिनिस्टर हों लॉयड ऑस्टिन, america के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हों जैक सुलिवन, वो यहां आए, उन्होंने बायलैटरल लेवल पे बैठक किया है। आपने अपने प्रारंभिक प्रबोधन में बहुत अच्छी बात कही, वो जेट इंजन का मैन्युफैक्चर यदि होगा तो उससे रोजगार के अवसर पैदा होंगे। हमें यह समझने की आवश्यकता है कि 2022-23 में जो भारत का और america का ट्रेड हुआ था वो लगभग 128 बिलियन डॉलर का था, और america उन देशों में है जहां हमारा ट्रेड सरप्लस होता है, यानी कि हम उनसे खरीदते कम हैं, बेचते ज्यादा हैं। हम मार्केट निश्चित रूप से हैं, लेकिन आज हमारी क्षमता है, आज हमारी प्रतिभा है, आज हमारी बाइंग कैपेसिटी है, और ये जो ट्रेड सरप्लस था ये लगभग 33 बिलियन डॉलर का था।
तो जब एप्पल आए यहां पे, इन्वेस्टमेंट की अपॉर्चुनिटी आए, इनोवेशन हो, एंटरप्रेन्योरशिप, तो इसका स्वागत सबको करना चाहिए। और जब प्रधानमंत्री वहां जाते हैं, वहां जो हमारे डायस्पोरा की संख्या है, 50 लाख लोगों की संख्या है। मानक जी, मुझे यहां बोलने की आवश्यकता नहीं है, जब जब पिछले 9 सालों में कहीं आपदा आई है, कोई चुनौती आई है, ऑपरेशन वंदे भारत हो, ऑपरेशन गंगा हो, यूक्रेन की लड़ाई हो, हम लोगों ने भारतवासियों को सकुशल सेफ्टली निकाला है, तो इसके पीछे भी हमारा नेतृत्व है, हमारा पॉलिटिकल विल है। अब इसमें पूरे तौर पे इसका राजनीतिकरण किया जा रहा है। आज जब हम देख रहे हैं, जब congress के लोग, ये मौका होता है, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति या इंटरनेशनल politics एक ऐसा स्पेस होता है जब सबको साथ आने की आवश्यकता होती है। प्रधानमंत्री यदि वहां जाते हैं और यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, सुरक्षा परिषद में हमारी एक स्थायी सीट हो, एक परमानेंट सीट हो, तो सिर्फ भाजपा को फायदा होगा क्या? ये तो देश के 140 करोड़ लोगों के लिए गौरव और सम्मान का विषय होगा कि पहली बार हमें यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में परमानेंट सीट मिलता है।
इसमें फॉरेन पॉलिसी है, ठीक है, लेकिन इसमें डोमेस्टिक politics भी है ना।
इसके नेगोशिएट करने हम वहां जाते हैं तो किसी भी प्रकार से
डॉक्टर गुरु प्रकाश, congress ये भी कह रही है मणिपुर जल रहा है और प्रधानमंत्री चल दिए बिना कुछ बोले america के दौरे पर छवि चमकाने के लिए, सिर्फ अपनी छवि चमकाने के लिए।
नहीं नहीं, देखिए ऐसा है मानक जी कि लगातार हम लोगों ने कल ट्वीट भी देखा है कि हमारे पार्टी के सीनियर लीडर और केंद्रीय रक्षा मंत्री, भारत के रक्षा मंत्री मणिपुर के लोगों के साथ बैठे थे, लगातार संवाद हो रहा है। Union home minister Amit Shah ji लगातार सिचुएशन को मॉनिटर कर रहे हैं और सिचुएशन पहले टेंस थी, अब स्टेबल हुई है। एक विषय को लेकर के राजनीति करना और congress के लोगों के पास तो इसका कोई नैतिक अधिकार नहीं है। भोपाल गैस ट्रेजेडी हुई थी, वॉरेन एंडरसन का नाम याद है? वॉरेन एंडरसन जो कि जिम्मेवार था भोपाल गैस ट्रेजेडी के लिए, उसको भगाया किन लोगों ने? तो यही congress के लोगों ने भगाया था। तो मुझे लगता है कि फॉरेन पॉलिसी डोमेन में और डोमेस्टिक politics डोमेन में congress पार्टी को बोलने का कोई भी नैतिक अधिकार नहीं होना चाहिए।
Okay, all right, okay, Vinod Agnihotri, उसके बाद आ रहा हूं आपको श्रीवास्तव।